Hey guys, welcome to my channel ABROCKZZ Team. तो अभी एक मैच होने वाला है जो कि खेला जाएगा मैक्सिकन लीग का, PAC vs tig के बीच मॉर्निंग मैच है, मतलब अर्ली मॉर्निंग मान लो या लेट नाइट मान लो, जो मर्जी मान लो। तो बात करें, मेरा TELEGRAM CHANNEL लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, जाओ फटाफट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पर करो क्लिक एंड ज्वाइन हो जाओ। और गाइस हम इस वीडियो के अंदर किसी भी तरह की चीज़ को प्रोत्साहित नहीं कर रहे, ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा सेफ और नॉलेजेबल है। चलते हैं आगे, बात करें अगर हम इस मैच की, देन I really मैं आपको सही से बताऊँ तो मैं इस बात को मानता हूँ कि दोनों साइड दोनों टीम स्ट्रॉन्ग है, लेकिन देखो जीत किसी एक को मिलनी, तो किसको जीत मिलनी है मेन बात यहाँ पे आती है। तो सिक्सटी परसेंट जीतने के चांस हैं टीआईजी के एंड बचे कुछ है फोर्टी परसेंट जीतने के चांस है पीएसी के। तो आप देख लेना कि आपने किसको फेवर करना है। मैं डबल साइड जा रहा हूँ क्योंकि फोर्टी परसेंट भी एक लंबा मार्जिन होता है। सबसे पहले मैं बात करूँ गोल कीपर की, यहाँ पे लूँगा ऑस्कर को। ऑस्कर उस्तारी से ग्रेट प्लेयर, क्रूज एजल के खिलाफ पिछले मैच में वो तो क्लीन शीट लग गई थी, पर विदाउट क्लीन शीट भी अच्छे पॉइंट्स एक्सपेक्ट कर रहा था मैं इस प्लेयर से, और मैं मानता हूँ कि हाँ भाई ये प्लेयर बहुत बढ़िया खेलता है, लिटरली बहुत अच्छा खेलता है। आगे से अगर मैं बात करूँ तो आप एक ही प्लेयर के पीछे पड़े हो कि के एल्वरेस, के एल्वरेस, अरे भाई ठीक है ना, के एल्वरेस अच्छा खेलता है, मैं इस बात को मान रहा हूँ, लेकिन एल्वरेस अगर आज आप नहीं ले सकते तो एल्वरेस की जगह भी तो आपको एक प्लेयर होना चाहिए नज़र में। तो मैं आपको एक क्लियर बताऊँ तो एक इनका प्लेयर है जिसकी इंजरी रिकवर हुई है अभी अभी, फर्नांडो नवेरो। इसने हालांकि अभी कुछ ही दिन पहले एक मैच खेला जिसमें नवेरो ने दो असिस्ट की थी एक ही मैच के अंदर, जबकि डिफेंडर है, और दो असिस्ट होने का मतलब बहुत ज़्यादा होता है। दो असिस्ट कोई आम आम बात नहीं है करना, दो असिस्ट में भी पूरी जान लगती है और चालीस पॉइंट मिलते हैं दोस्तों। इसलिए मैं इस प्लेयर की बहुत रिस्पेक्टिवली इस प्लेयर को अपनी टीम में ले रहा हूँ। एंड एंगुलो की बात करें, यहाँ पे लूँगा जीसस एंगुलो को। जीसस एंगुलो को मैं अपनी टीम में तो ले रहा हूँ, लेट्स सी कैसा खेलता है, क्योंकि इसका भी रिकॉर्ड काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, बट थोड़ा सा थर्ड डिफेंडिंग के कारण फ्लॉप होने का चांस ज़्यादा है। एंड आगे से मैं बात करूं, अगर थर्ड डिफेंडिंग मतलब आपको अगर बता दूं, अगर थर्ड डिफेंडिंग जीसस ने की तो वो फ्लॉप नहीं होगा, फिर ये फ्लॉप होने का चांस है। सो अगर क्लीन शीट ही लग गई, अगर दोनों तरफ से एक भी गोल नहीं हुआ, तब भी ये चारों हमारे फ़ायदा फ़ायदेमंद है, तो इसलिए टेंशन मत लेना। एंड डी रियस की बात करें, डी रियस वैसे बहुत नामी खामी प्लेयर है। अगर अभी ये बंदा नो क्रेडिट का होता, आज इसकी सिलेक्शन अस्सी परसेंट होती, लोग देखते हैं कौन ऊपर है, ऊपर ऊपर से प्लेयर उठा लो, बट ऐसा मत करा करो, प्लेयर वो लिया करो जो आपको वो लगता है कि हाँ भाई चल सकता है, इसलिए जिसको जो जो मुझे लगता है मैं वो लेता हूँ। एंड आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की, देन यहाँ पर है गाइस लुइस चैविस को। लुइस चैविस को मैं अपनी टीम में ले रहा हूँ। लेट्स सी कि लुइस चैविस कैसा खेलता है। ठीक ठीक खेलता है लुइस चैविस, ओवरऑल बहुत मतलब असिस्ट वगैरह है इसकी, और इस साल तो गोल्स भी हैं। एंड गुजमान की बात करें, पीएसी का विक्टर गुजमान, कई लोग विक्टर गुजमान की जगह यहाँ से ट्राई करेंगे नीचे से एक प्लेयर जिसका नाम है Eric Sanchez, but guys Eric Sanchez को ट्राई करने का कोई तुक तो नहीं लग रहा मुझे, क्योंकि अगर आप एरिक को ट्राई करते हो फिर फ़ायदा क्या, अगर गुजमान ही गोल कर जाता है और अगर सैंचेज असिस्ट करता है तो डेफिनेटली आप हार ही जाओगे, इसलिए हार को कबूल मत करो, जीत देखो। विगोन की बात करें, यहाँ पे लूँगा जोएन विगोन को। जोएन विगोन ने पिछले मैच में टीआईजी के बजाई बैंड। इक्यासी मिनट में सब्स्टिट्यूट हुआ था, थोड़ा बहुत इंजर्ड लग रहा था, तो अभी पता नहीं कि इंजरी रिकवर हुई है कि नहीं, ठीक है। अभी आप देख लेना, क्योंकि अगर ये नहीं खेला तो समझ जाना कि इंजर्ड है, क्योंकि मैं आपको पहले ही बता दूं। एंड आगे से बात करें थॉविन की, यहाँ पे लूँगा थॉविन को। Thauvin is also a great player, Thauvin भी काफ़ी बढ़िया गाइस थॉविन, तभी मैं ले रहा हूँ, वरना मैं तो इसकी जगह कोई भी डिफेंडर ले सकता था, बड़े से बड़ा डिफेंडर, लेकिन डिफेंडिंग और मिडफील्डिंग में ज़मीन आसमान का अंतर होता है। और आगे से अगर मैं बात करूँ एन इबेनेस की, देखो इबेनेस मेन कारण भी इबेनेस है। अगर आप सोच रहे कि क्रेडिट नहीं मेंटेन हो रहे तो मैं समझ सकता हूँ, कई लोग मुझे बोलेंगे हमारे क्रेडिट तो मेंटेन हो रहे हैं, लेकिन आपने जो प्लेयर छोड़े हुए हैं वो आपको नुकसान देंगे, इसलिए मैं एन इबेनेस को छोड़ने की राय नहीं दूंगा। और गिग्नैक की बात करें, यहाँ पे लूँगा एंड्री पेर गिग्नैक को। गिग्नैक को भी मत ड्रॉप करना, क्योंकि बड़े बड़े टीम्स के खिलाफ बहुत ज़्यादा गोल्स का रिकॉर्ड है इसका, so it's a main player. And आगे से बात करें कैप्टन की, कैप्टन है गिग्नैक, वाइस कैप्टन है एन इबेनेस। ये रही मेरी टीम, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय।